Hello friends, EG2 Grow garden में आपका स्वागत है Friends, देखो कितनी खुबसूरत हो रा ना हमारे गारण अब अब गारण में खुबसारे फूल आ रहा है अब यह भी देखो यह तो पूरी गर्मी फूल आया है, यह गल्याडिया है इसे तो आप जरूर अपने गारण में एड करो बहुत खुब सूरत है, इसमें बहुत सारे कलर आती है, हमारे पास दो कलर का है एकी गमले में दो कलर का है, सीट से लगाई थी friends जब लगाई थी तब भी इसकी वीडियो मैंने डाल रखा है वीडियो friends पूरा देखा करो, जब समझ में आएगा और देखो ये बगर वायर का, ये बगर वायर का देखो जैड का दिल बना रही हूँ, कितना अच्छा से बन रहा है न, बहुत सारे मेरे बन रहे हैं, मोर बन रहे हैं, और तोता बना रही हूँ, और बहुत सारे चीज़े हैं, बत्तक भी बना रही हूँ, और ये देखो, ये अलिफेंड का पौधा है और देखो कितना खुबसूरत यह हो रहा है इसके बड़े प्यारे लगते हैं यह देखो ऐसे करके यह उपर जा रहा है तो यह श्टीक बांदिया है मैंने ऐसे आप भी बांदे ना तो इसी पर यह घूमता रहेगा और इसको देखो यह देखो यह छोटे से में ही लगा है यह देखो यह एक साल आप लगा लोगे तो आपको लगाने की जरूरत नहीं होगा यह हमेशा आपने आपी सील्ट जड़के हो जाता है गमलों में कहीं न कहीं आपको बिखरा हुगा मिलेगा और हो जाएगा अपने आप तो आज मैं य लगाते हैं भो इतना अच्छा ग्रोह नहीं करता जो ये अपने से लग जाते हैं ये बहुत अच्छे ग्रोह करते हैं तो चोटे से में हैं इसमें मैंने स्टीक लगा रखा है ये ऑ axi के थीगव ये देखो इतना बड़ा हो रहा है ये ये सिर्फ छोटे से में लगा हुआ है देखो पेपसी के बोतल में लगा हुआ है और ये गमले में लगा हुआ है ये वाला और ये देखो ये सीट से लगाई थी मैं ये सीट से लगाई थी तो तो कोई सीट से मैंने लगाया वो तो अभी तक देखो यह इतने छोटे-छोटे से हैं और यह अपनी से जो जढकी हो रहा है ना जो सीट जढ़ गया उसमे से कितना प्यारा हो रहा है बहुत खुबसूरत फूल आता है इसमें, जैसे की स्टार हो, और ये भी देखो कितना अच्छा हो रहा है, और ये वाला, ये भी देखो सीट जड़के ही हो रहा है, ये देखो, इसमें स्नेक्स में हो गया, मैंने उखेडा नहीं, मैंने का चलो रहने दो, ये देखो, ये की ह से लग जाता है और सीट से भी लग जाता है और ये भी कटिंग से लग जाता है तो मैं कटिंग से इसको नहीं लगाती है सीट से खूब सारा हो जाता है जरूरत क्या है मेहनत करने के कटिंग लगाओ फिर उसकी देख भाल करनी पड़ती है बहुत कटिंग से देखो ये भी निकल रहा है यह अलग से है अगर आप कटिंग से लगाओगे तो देखो ऐसे निकलेगा उसमें लाइनिंग पीली नहीं होगी और अगर आप अंदर सकर से लगाओगे तो सकर में देखो यह पीली सी लाइनिंग निकलेगी यह देखो तो यह ज्यादा मुझे सुंदर इतना यह तो दिखाने की वज़े से मैंने लगा दिया और नहीं तो मुझे अच्छा लगता है सकर से लगाने से यह देखो एक सकर कहीं से भी लियाओ और लिया के लगा दो तो इस तरीके से दिखो निकलियागा कि इतना प्यारा लगता है बड़ा ही खुबसूरत लगता है और एर फ्यूरिफायर है यह प्लांट यह आप कमरे में भी रख सकते हैं और हपता दस दिन वे एक दिन इसको धूब दिखा दो और खुब अच्छा चलेगा बहुत अच्छा प्लांट है और इसी में देखो यह का प्राजीता मेरा सेट जड़के हो रहा मैंने लगाया नहीं इसी वाले में इसी में लिपट जाएगा अच्छा हो जाएगा और इसमें बहुत फ्लावरिंग आया प्रेंट्स हम दिखा नहीं पाए यह देखो यह उसका फूल कही है यह देखो बहुत अच्छा है लिली का प्लांट है बहुत फूल आया अभी इसमें आएगा फूल मैं छोटी सी जगह में ही प्लांट रखके दिखा देती हूँ अप लोगों को देखो कितना खुर सूरत फूल है ग्लाडिया तो जरूर अपने गार्डन में एड़ करो और देखो यह जैड लगाई हूं कितना छोटा सा है मैं देखो यह देखो अ कितना अच्छा ग्रो कर रह कि देखो इसमें भी ऑलिफेंट यह भी स्रिट जड़के ही हुरा इसमें इर कोशकॉम का पधा है यह देखो इसी के अंदर सीट जड़के हो गए एक ही पधा है तो मैं छोड़ दी मैंने का कोई नहीं हो जाएगा यह मेरी नीमू का पधा है कि यृष वें सेमने हा रहा है उस्तरफ सेमने और तॉरी हो रही है कि तूरी भी सूप ‫ुलाब को लोक प्रद शूप गया है और यहां से अभी हरा है तो मैं यहां से कट कर दूमीनत यह चल जाएगा खराब नहीं होगा यह सदा बहार है और यह देखो अपराजिता है यह देखो कितना खुबसूरत हो रहा मेरा अपराजिता बहुत सिंदर हो रहा है यह मेक्सिकन पिटुनिया है इसमें खुब फूल आता है इसके दो विराइटी होती है एक दूआर एक यह वाला तो अभी मेरे पास यही है दूआर वाला खराब हो गया तो फ्रेंड्स में इसमें परपल कलर को फूल बहुत सारा आता सुबह के टाइम देखो यह रहा फूल जड़ गया बारिश अभी हो यह दिल्ली में खुब बारिश हो रही है और यह देखो सद बार चाहें और यह देखो यह बी जैड का है यह भी मैं कुछ बना रही हूं अभी मैंने सोचा निए इसका क्या बनाऊंगी लेकिन रख दियतूं इसका मैंने दिल बना दिया कोई वायर नहीं यह हैadora आय। ये रेन लिली का पौधा है ये बरसात में खूब फ्लावरिंग करता है देखो और छोटे से गंबले में ही लगा हुआ है खूब फूलाता आज तो कम आया है ये देखो ये सीड इसका ऐसा होता है ब्लैक कलर का सीड इसमें से निकलेगा तो आप क्या करो सीड को निकाल के चा में लगा दूंगी कैक्टस मेरे पास बहुत है अर रेन लीली तो जवरूर लगाओ फ्रैंडस ये मोर्निंग गिलोय का है, आज इसको मैंने इस पे इस डिक लगा के ऐसी करके उपर करी हूँ इसको, और इसी में देखो, ड्राइगन फूरूट का भी लगा हुआ है, कटिंग लगा रखी हूँ, ये भी चल रहा है मेरा खो बच्चा, ये देखो मेरा मोर बन रहा है, ये द ये सीता फल है, ये देखो, कमपोश्ट इसमें डाली थी, ये खुद बखुश सीता फल, खुद इदेखो लग गया और ये देखो, ये नाखभनी है, इतना बड़ा हो रहा है, ये नाखभनी, बहुत बड़ा हो रहा पडोसियों की छत पे जा रहा है और ये है मोरिंगा का पौधा जिसे सैजन बोलते हैं ये उसका पौधा है ये सुगर में बहुत काम आता है फ्रेंट्स इसे जरूर लगा लो आप वैसे भी बहुत अच्छा पौधा है ये इसकी ग्रोध देखो कितना अच्छा हो रहा है न बहुत अच्छा हो रहा है इसमें लगा रखी हूँ मोरिंगा देखो, ये देखो, मैं पूरा दिखा रही हूँ जब आपको समझ में आये गा, ये सकरकंदी का पौधा है, ये कटीन से लग जाता है बहुत असानी से, मैंने सकरकंदी से गुरो किया है, जब मैंने लगाया था तब भी इसके पूरी देखो यह बड़े से गमले में लगा हुआ है यह देखो बड़े से बारिश खुब हो रहे हैं यहां भी देखो कटिंग लगा के छुपा के रख दी हूँ मैं कि ज्यादा बारिश का पानी न पड़ा है जैड का कटिंग लगाई हूँ और इसी में मेरा सरीफा चल रहा है आप लगा दिया करो बस शकरकंदी को गाड़ दो और आपका पौधा तयार यह देखो कुछ नहीं करना है बस यह देखो यहां भी केक्टस मेरा रखा हुआ है अगर आपके पास केक्टस है तो देखो इस तरह गमला पलड़ देना नहीं बारिश के पानी से सड़ जाएगा देखो कितने अच्छे हो रहे ना देखो इसमें देखो जड़ निकल रहा है यह देखो बस यहां से ऐसे तोड़ो तोड़ के किसी भी गमले में किसी भी गमले में इसको ऐसे करके ऐसे करके हौल करो और हौल करके ऐसे करके गाड़ दो सकरकंदी का पौधा तयार हो जाएग देखो, जैसे कि मैंने डाल रखा है और अगर खाली वाइन रखो गया तो उसमें सकरकंदी नहीं आई तो मैं तो इसमें सकरकंदी भी लुगगी, देखो यह कट करके लगा रखी हूं न, जगा-जगा पर मैं कट करके लगा देती हूं तो इसकी मैंने hanging basket भी बनाया है बहुत प्यारा hanging basket है इसका और देखो यह कितना ही प्यारा लग रहा है यह देखो बहुत सुन्दर है और friends चीश पौधी को पानी जादा नहीं चाहिए उस पौधी को आप ऐसे पलट दो यह देखो नहीं तो आपका पौधा खराब हो जाएगा देखो सर्में पौधा मेरा लगा हुआ है और यह भी morning gilloy का है यह देखो इस्टीक में लगा दिया है एक इस्टीक इधर एक इस्टीक इधर और इनमें मेरा compost बन रहा है यह compost बन रहा है ये लोभिया का पॉत्धा है इस ताल में लेट हो गई लगाने में अब तक तो बहुत सारे लोभिया आ जाते। देखो खोब आ जागा है इसमें पपीता भी देखो यह हो रहा है अरे फूल भी आ रहा है अभी देखा मैंने यह देखो फूल आ रहा है तो अब इसमें मेरे फल आ जाएंगे तो लो भी आगा है यह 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 भी मोरिंगा का है मोरिंगा मैं सीट से लगाती हूं बहुत असानी से लग जाता है, कटिंग से भी लग जाता है, सीट से भी, सीट से लगाओगे तो लेट फल आएगा, और कटिंग से लगाओगे तो जल्दी आ जागा एक साल में ही, ये जैड का प्लांट है, और देखो ये कितना अच्छा बुसी हो रहा है, देखो कितना ही प्यारा बुसी ह और यह स्कार्ण और यह काम कर रही हूं कि नाम केक लगा लगा लो यह वैन है क्खूब लंबी वाइन चली जैती यह की बहुत सारा है मेरे पास हो देखो कितने सारी है यह गुदठया का प्लांट है's देखो कितने अच्छा फूल आ रहा है यह यह परपल हाड का है और यह तेर सारी में Boulevard लगा रखी है है यह करेलालगा रखी हूँ देखो है करेले का है बाइन जा रहा है है और देखो इसी कट्टे में लगा रखा है मैंने गंबले में गंबला नहीं है तो कट्टे में लगाओ बहुत अच्छा ग्रोव हो जाता है यह देखो तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखा करो मेरा बहुत अच्छी जानकारी देती हूँ मैं और फ्रेंड्स हमारी चैनल पर अगर नए हो तो लाइक करना, सेर करना, चैनल को सस्क्राइब करना बारिस आने वाली है, बादल बिल्कुल काला काला हो रहा है और अब वीडियो यहीं पर रोकते हम, तो फिर मिलते हम फ्रेंड्स किसी नई जानकारी के साथ, तक तक के लिए बाई फ्रेंड्स